हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल rn glory में। और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे रीजनिंग में Grouping of Alphabet part 2 में एप्लीकेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस। दोस्तों इसके पहले मैंने आपको बताया था Configuration से रिलेटेड क्वेश्चन। तो दोस्तों अब इसका आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ इस वीडियो को करिएगा लाइक, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल करिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करिएगा, जिससे मेरे हर न्यू नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों चलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जो एप्लीकेशन के क्वेश्चंस होते हैं ये अल्फ़ाबेट पे ही बेस्ड होते हैं, लेकिन इनके आंसर को हम लोग मैथ के 4 साइन के थ्रू सॉल्व करते हैं। दोस्तों अब ये साइन कौन कौन से होते हैं? ये साइन होते हैं प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई और डिवाइड। दोस्तों ये होते हैं इसके 4 साइन जिसके थ्रू हम अपने आंसर को निकालते हैं। दोस्तों एक बात और कि जो एप्लीकेशन के जो क्वेश्चन होते हैं ये हमेशा ग्रुप में ही होते हैं और जो ग्रुप इनका डिफरेंट होता है वही हमारा आंसर होता है। आइए देखते हैं दोस्तों अपना फर्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी दोस्तों देखिए एक ग्रुप में है और ये कितने ग्रुप में है दोस्तों? ये 5 ग्रुप में है। देखिए 1 2 3 4 5, दोस्तों ये 5 ग्रुप में है। तो अब आइए हम लोग अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इन सभी लेटर्स की एक्चुअल वैल्यू लिखेंगे। दोस्तों सबसे पहले आइए हम लोग ग्रुप ए की एक्चुअल वैल्यू लिखते हैं। दोस्तों ग्रुप ए में सबसे पहले क्या है? ए है, तो ए की एक्चुअल वैल्यू क्या होती है? 1। अब क्या है दोस्तों? एक्स, तो एक्स की एक्चुअल वैल्यू कितनी होती है? 24। अब क्या है दोस्तों? ग्रुप बी, तो ग्रुप बी का हम एक्चुअल वैल्यू लिख लेते हैं। तो इसमें दोस्तों पहले क्या है? एल, तो एल की एक्चुअल वैल्यू कितनी होती है? 12। अब क्या है दोस्तों? बी, तो बी की एक्चुअल वैल्यू कितनी होती है? 2। अब क्या है दोस्तों? ग्रुप सी, तो इसके आइए हम लोग एक्चुअल वैल्यू लिखते हैं। तो इसमें दोस्तों सबसे पहले एच है, तो एच की एक्चुअल वैल्यू होती है 8। अब सी है, तो सी की एक्चुअल वैल्यू होती है 3। अब दोस्तों आइए देखते हैं ग्रुप डी को। तो इसमें दोस्तों सबसे पहले है एफ, तो एफ की एक्चुअल वैल्यू होती है 6। अब क्या है दोस्तों? डी, तो डी की एक्चुअल वैल्यू होती है 4। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप ई को।
तो इसमें दोस्तों सबसे पहले ई ही है, तो ई की एक्चुअल वैल्यू 5 होती है। अब क्या है जी, तो जी की एक्चुअल वैल्यू 7 होती है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया 7। दोस्तों अब हमने इन सभी की एक्चुअल वैल्यू लिख ली। दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे कि ये देखेंगे कि इन दोनों नंबर्स के बीच में किस साइन का रिलेशन है, मीन्स कि ये प्लस है कि माइनस है कि मल्टीप्लाई है कि डिवीजन है। दोस्तों आइए हम लोग पहले मल्टीप्लाई का साइन लेकर देखते हैं। दोस्तों जब हम लोग 1 का मल्टीप्लाई 24 में करेंगे तब कितना आएगा 24। उसके बाद दोस्तों जब हम लोग 12 का मल्टीप्लाई 2 में करेंगे तब कितना आएगा 24। दोस्तों अब देखिए दो ग्रुप में हमने मल्टीप्लाई किया, इसका मतलब कि ये सभी जो नंबर्स हैं इनके बीच मल्टीप्लाई के साइन का रिलेशन है। दोस्तों अब हमने ग्रुप ए को सॉल्व कर लिया, ग्रुप बी को सॉल्व कर लिया मल्टीप्लाई करके। अब आइए हम अपने तीनों ग्रुप को जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। दोस्तों सी ग्रुप में है 8 और 3, तो 8 का मल्टीप्लाई अगर 3 में करेंगे तब कितना आएगा 24, 8 3 जा 24। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप डी को। तो इसमें 6 और 4 है, तो अगर 6 का मल्टीप्लाई 4 में करेंगे तब कितना आएगा, देखिए 6 4 जा 24, 24 आ गया। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप ई को। तो इसमें दोस्तों 5 और 7 है, तो अगर हम लोग 5 का मल्टीप्लाई 7 में करेंगे तब कितना आएगा, तब आ जाएगा 35, 5 7 जा 35। तो दोस्तों इसमें से अब हमारा जो भी ग्रुप डिफरेंट होगा वही हमारा आंसर होगा। दोस्तों देखिए हमारे ए ग्रुप में क्या आया है 24 आया है, बी ग्रुप में क्या आया है 24, सी ग्रुप में 24, डी ग्रुप में 24। दोस्तों मीन्स चारों ग्रुप में हमारा 24 आया है, लेकिन जो हमारा लास्ट वाला ग्रुप है उसमें 35 आया है। दोस्तों ये क्या है, डिफरेंट है, इसलिए ग्रुप ई ही हमारा आंसर होगा। दोस्तों आइए देखते हैं अपना सेकंड क्वेश्चन। तो हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो भी एक ग्रुप में है और ये 5 ग्रुप में है। दोस्तों अब आइए हम लोग अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों इसको भी हम लोग सेम उस तरह से सॉल्व करेंगे जिस तरह से हमने अपने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व किया था। दोस्तों सबसे पहले हम लोग इन सभी लेटर्स की एक्चुअल वैल्यू लिखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग अपने ए ग्रुप की एक्चुअल वैल्यू लिखेंगे। तो इसमें दोस्तों पहले वाई है, तो वाई की एक्चुअल वैल्यू 25 होती है। अब बी है, बी की एक्चुअल वैल्यू 2 होती है। अब दोस्तों आइए ग्रुप बी को देखते हैं। तो इसमें एस की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 19 और एच की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 8। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप सी को। इसमें के की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 11, पी की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 16। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप डी को।
तो इसमें दोस्तों पहले क्या है, x है, तो x की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 24। अब c है, c की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 3। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप E को। इसमें n है तो n की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 14। अब t है तो t की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 20। दोस्तों अब हमने इन सभी के एक्चुअल वैल्यू लिख ली। अब हम लोग देखेंगे कि इन दोनों नंबर्स के बीच में किसका रिलेशन है। दोस्तों आइए हम लोग सबसे पहले प्लस के साइन को लेकर देखते हैं। दोस्तों चलिए प्लस के साइन को लेकर देखते हैं। तो इसमें 25 में 2 प्लस करेंगे तब कितना आएगा, 27। अब ग्रुप बी में 19 में अगर 8 प्लस करेंगे तब कितना आएगा दोस्तों, 27 ही आएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे 27। दोस्तों अब हमने ग्रुप ए और ग्रुप बी को सॉल्व कर लिया। तो इसमें दोस्तों हमारा प्लस आया है, इसका मतलब कि इन सभी नंबर्स के बीच में दोस्तों प्लस का रिलेशन है। दोस्तों अब हमने इन दो ग्रुप को सॉल्व कर लिया प्लस करके। अब आए दोस्तों हम लोग इन तीन ग्रुप को भी जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। तो इसमें दोस्तों ग्रुप सी में है 11 और 16, तो इसको प्लस करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, 27 ही आएगा, 7। अब दोस्तों ग्रुप डी, तो इसमें 24 और 3 है, तो अगर इस दोनों को प्लस करेंगे तब कितना आ जाएगा दोस्तों, 27 आएगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे 27। दोस्तों अब आइए देखते हैं हम लोग अपने ग्रुप ई में। तो इसमें दोस्तों क्या है, 14 है और 20 है, तो अगर इन दोनों को हम लोग प्लस करेंगे तब कितना आएगा, तब आ जाएगा 34। दोस्तों अब देखिए अब हमने इन सभी ग्रुप को प्लस करके लिख लिया, सॉल्व कर लिया। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि देखेंगे इन सभी ग्रुप में से कौन सा ग्रुप डिफरेंट है। तो इसमें दोस्तों देखिए ए ग्रुप में हमारा आया है 27, बी ग्रुप में भी 27, सी ग्रुप में भी 27 आया है और डी ग्रुप में भी 27 आया है। दोस्तों इन चारों ग्रुप में हमारा 27 आया है। लेकिन दोस्तों जो हमारा लास्ट वाला ग्रुप है मीन्स ग्रुप ई जो है, इसमें दोस्तों हमारा प्लस करने पर 34 आया है। दोस्तों ये क्या है, ये चारों ग्रुप से अलग है, डिफरेंट है, इसलिए दोस्तों ग्रुप ई ही हमारा आंसर होगा, यही होगा हमारा आंसर। दोस्तों आइए देखते हैं अपना थर्ड क्वेश्चन। तो हमारा दोस्तों जो थर्ड क्वेश्चन है ये भी एक ग्रुप में है और ये 5 के ग्रुप में है। दोस्तों अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग इन सभी लेटर्स के एक्चुअल वैल्यू लिखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ग्रुप ए के एक्चुअल वैल्यू लिखते हैं। तो इसमें एल है और बी है, तो एल की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 12, बी की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 2। अब दोस्तों आइए देखते हैं ग्रुप बी को। इसमें क्या है, आर है और सी है, तो आर की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 18 और सी की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 3।
अब आइए देखते हैं दोस्तों ग्रुप सी को। तो इसमें x है और d है, तो x की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी दोस्तों 24 और d की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 4। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप डी को। तो इसमें दोस्तों देखिए यहाँ पर n है और e है, तो n की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 14 और e की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 5, तो यहाँ पे लिख देंगे 5। अब आइए देखते हैं दोस्तों अपने ग्रुप ई को। तो इसमें F है और A है, तो F की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 6, A की एक्चुअल वैल्यू हो जाएगी 1। दोस्तों अब हमने देखिए इन सभी की एक्चुअल वैल्यू लिख ली। दोस्तों अब हम देखेंगे कि इन सभी नंबर्स के बीच में किस साइन का रिलेशन है। दोस्तों आइए हम लोग डिवाइड के साइन को लेकर देखते हैं। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर 12 को 2 से काटेंगे, मीन्स अगर डिवाइड करेंगे तो ये कितनी बार में जाएगा दोस्तों, 6 बार में जाएगा। 2 6 जा 12, तो यहाँ पर लिख देंगे दोस्तों हम लोग 6। अब दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो 18 को अगर हम लोग 3 से डिवाइड करेंगे, मीन्स अगर काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, 6 बार जाएगा। 3 6 जा 18, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे 6। दोस्तों अब हमने इन दो ग्रुप को सॉल्व कर लिया जिसमें हमारा साइन डिवाइड का आया। दोस्तों इसका मतलब कि इन सभी नंबर्स के बीच में डिवाइड का ही रिलेशन है। दोस्तों अब हमने इन दो ग्रुप को सॉल्व किया, अब हम इसी तरह से फटाफट सभी ग्रुप को सॉल्व कर लेंगे। तो इसमें दोस्तों 24 और 4, तो अगर हम लोग 24 को 4 से डिवाइड करेंगे, मीन्स काटेंगे, तब कितना आएगा, 6 ही आएगा। देखिए 4 6 24। अब दोस्तों आइए देखते हैं ग्रुप डी को। इसमें है दोस्तों 14 और 5। दोस्तों अगर हम लोग 14 को 5 से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये 2 बार ही सिर्फ जाएगा और हमारा रिमाइंडर 4 बचेगा। कैसे, देखिए 5 2 जा 10, और दोस्तों अगर हम लोग 14 में से 10 माइनस करेंगे तो 4 बचेगा नीचे, तो 4 आ जाएगा हमारा रिमाइंडर। और कितना है दोस्तों, 2 आया है, तो यहाँ पर आ जाएगा 2 और दोस्तों रिमाइंडर हमारा आ जाएगा 4। दोस्तों अब देखिए आइए देखते हैं अपने ग्रुप ई को। इसमें है 6 और 1। दोस्तों ये सिंपल है, अगर हम लोग 6 को 1 से डिवाइड करेंगे तो 6 ही आएगा, यहाँ पे लिख देंगे 6। दोस्तों अब इसमें से जो भी ग्रुप डिफरेंट होगा वही हमारा आंसर होगा। तो आइए हम लोग इन ग्रुप को चेक करते हैं कि कौन सा ग्रुप डिफरेंट है, फिर हम लोग अपना आंसर निकालेंगे। दोस्तों इसमें ए ग्रुप में हमारा आया है 6, बी ग्रुप में आया है 6, सी ग्रुप में आया है 6, मतलब कि इन तीनों ग्रुप में 6 आया है। उसके बाद दोस्तों डी ग्रुप में हमारा देखिए यहाँ पर 2 आया है और इसके साथ ही हमारा रिमाइंडर 4 बचा है, ठीक। और दोस्तों ये जो हमारा ग्रुप ई है इसमें तो 6 आया ही आया है। तो दोस्तों ये जो ग्रुप डी है यही हमारा इन चारों ग्रुप से सबसे अलग है, मीन्स सबसे डिफरेंट है दोस्तों। तभी जो ग्रुप डी होगा यही होगा हमारा आंसर। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ इस वीडियो करिएगा लाइक। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल करिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करिएगा जिससे मेरी हर न्यू नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद जय भारत।